तो आज हम पास्ता का प्रिमिक्स अब तयार करेंगे इस प्रिमिक्स से आप बिल्कुल ऐसे कोई बोल भी ने सकेगा कि यह पास्ता प्रिमिक्स से आपने पास्ता बनाया है तो सबसे पहले हम प्रिमिक्स अब तयार करेंगे इसके लिए देख लेते हैं हमें क्या चाहिए यह मैंने मिल्क पॉडर लिया है यह कौन फ्लोर है यह मेनने रोस्टेड मैदा लिया है यह पिसी वी चीनी वाइट पेपर पॉडर सॉल्ट यह गार्लिक पॉडर चीज पॉडर एरोमेट पॉडर पीजा सीजलिम और ड्राइ कौन्स यह सारा समान हां इनकी क्वांडिटी है मैं description box में mention कर दूंगी तो सबसे पहले मैं एक बड़ा बाउल ले लेती हूं अब मैं सारे इंग्रीडेंट को एक-एक करके एक बाउल में मिक्स कर लेती हूं आप इसको मिक्सी में डालके चर्ण भी कर सकते हो और इसको यह ही अच्छे से फिसकर से मिक्स कर सकते हो मैंने सारे समान को डाल दिया है एक-एक करके और अब मैं इसको इनको हमें अच्छे से विसकर के और बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है और यह हमारा पास्ता का प्रिमिक्स रेडी हो गया है अब मैं आपको दिखाऊंगी इस प्रिमिक्स से आपको पास्ता कैसे तयार कर अब हम पास्ता प्रीमिक्स से कैसे पास्ता बनाएंगे वह मैं आपको दिखा रही हूं यह अभी हमने जो प्रीमिक्स तयार किया है यह हमें 20 ग्राम ले लेना है 50 ग्राम यहां मैंने पास्ता उनको बॉइल करके ले लिया है हाप कप चीए हमें मिल्क और एक चम्मत चीए हमे बटर तो अब ये हमारा इंस्टेंट पास्ता है वो तयार हो जाएगा और आप इसको सेल भी कर सकते हो और इसकी ओल्डेडी मैंने क्लास भी दे रखी है और फेस्वुक लाई में भी बता रखा है तो उसका भी मैं आपको लिंक वो नीचे दे दूंगी तो यहां मैंने गेस को चालू कर दिया है इसके अंदर मैं डाल देती हूँ बटर साथ ही हमें डाल देना है हमारा पास्ता प्री मिक्स यह हमारा कौन चीज फ्लेवर का तयार होगा इसी में मैं डाल देती हूँ मिल्क और इसी में मैं डाल देती हूँ पास्ता तो देखे कितना इजी है बनाना अब हमें इसको अच्छे से खुख कर लेना है और ये बनने के बाद कोई भी नहीं कह सकेगा कि आपने प्री मिक्स से पास्ता बनाया है इत्ता ये टेस्ट में बहत्रीन है वो तयार होता है जैसे ही बोईल आएगा ये थिक कंसल्टेंसी में हो जाएगा अब आप जिस टाइम इसको सर्व करो उस टाइम आप उपर से ग्रेटे चीज डाल के सर्व कीजिए ये देखे हमारा पास्ता बिल्कुल रेडी है ये इस की फ्लेम में कर देरिंग ओफ और मैं आपको दिखाती हूं पास्ते देखें तो कितना जटपट ही हमारा पास्ता तयार हो गया पास्ता प्रीमिक्स से आप इसको जरूर टाइ करें और मेरे को बताएं आपका पास्ता कैसे बना और वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सबिस्क्राइब करना ना भूलें थैंक्स पूर वोचिंग